चलिए आज हम बात करेंगे लोक प्रशासन का विकास, evolution and development of public administration as a science या एज ए सब्जेक्ट। अध्ययन के विषय के रूप में लोक प्रशासन का विकास कैसे हुआ, इस मुद्दे पे हम बात करेंगे। टॉपिक बड़ा है, दो दिन तीन दिन चलेगा टॉपिक, महत्वपूर्ण टॉपिक होगा। एक तरह से कहें इस टॉपिक में लोक प्रशासन का चूँकि विकास पढ़ेंगे तो इससे जुड़े जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं संक्षेप में एक बार गो थ्रू होंगे हम उनसे, और फिर आगे अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो चीज़ें जहां हमें जितनी डिटेल पढ़नी है तो वो एक एक करके फिर डिटेल पढ़ी जाएंगी चीज़ें। तो शुरू करते हैं टॉपिक। लास्ट टॉपिक में हमने बात की है कि लोक प्रशासन या public administration दो भूमिकाओं वाला विषय है। लोक प्रशासन एक कार्य या प्रक्रिया भी है, उसका एक अप्लाइड एस्पेक्ट है, लेकिन उसके साथ साथ लोक प्रशासन एक अध्ययन का विषय भी है, एक सब्जेक्ट भी। कार्य या प्रक्रिया के रूप में लोक प्रशासन उतना पुराना है जितनी पुरानी सभ्यता। फ्रॉम सिविलाइजेशन, जब से सभ्यता है तब से लेके टिल now आज तक हम लोक प्रशासन की भूमिका देखते हैं। इस चीज़ को हमने लोक प्रशासन के महत्व या इम्पोर्टेंस ऑफ public administration की संज्ञा दी है। लेकिन साथ में हम देखते हैं कि एज ए सब्जेक्ट अध्ययन के <clears throat> विषय के रूप में लोक प्रशासन का जन्म हुआ है 1887 में अमेरिका में। वुडरो विल्सन इस विषय के पिता या जन्मदाता कहलाते हैं। कैसे जन्म हुआ अठारह सौ सतासी में विषय का, तब से लेकर आज तक कैसे इस विषय का विकास हुआ, तो इस पूरे टॉपिक को हमने नाम दिया है लोक प्रशासन का विकास। उसी टॉपिक की हम <clears throat> बात करने जा रहे हैं। लोक प्रशासन के विकास की चर्चा छह चरणों में हम करते हैं। स्क्रीन पे आप देखेंगे वो छह चरण या सिक्स स्टेज यहाँ लिखी हुई हैं। फर्स्ट स्टेज, प्रथम चरण है 1887 से 1926, अठारह सौ सतासी से 1926, और इसका नाम रखा गया है राजनीति प्रशासन द्वैत भाव, dichotomy between politics and administration. दूसरा चरण सेकेंड फेज है 27 से 37, नाम दिया गया है सिद्धांतों का स्वर्णकाल, golden era of principles. Third stage है 38 से 47, नाम दिया गया है चैलेंजेस फॉर प्रिंसिपल्स या सिद्धांतों को चुनौती। अगला देखेंगे चतुर्थ चरण है 1948 से 70, 48 से 70, क्राइसिस फॉर आइडेंटिटी या अस्तित्व का संकट। पांचवा चरण 71 से 90, 71 से 90, फेज ऑफ वैल्यू ओरिएंटेशन या मूल्य उन्मुखता का काल। और छठा चरण six phase 91 to till now, 1991 से लेकर आज तक हम इसे नाम देते हैं वर्तमान प्रवृत्तियां, करेंट ट्रेंड्स या public administration एंड एलपीजी। तो इन छह चरणों में बांट के चर्चा की जाती है लोक प्रशासन विषय के विकास की। एक एक करके इन चरणों को हम देखेंगे, समझेंगे कि कैसे जन्म हुआ है लोक प्रशासन विषय का और फिर कैसे उसका विकास हुआ है। वुड्रो विल्सन का हम योगदान, कंट्रीब्यूशन पढ़ेंगे कि कैसे वुड्रो विल्सन ने इस विषय को जन्म दिया, क्या तर्क दिए उसके पीछे, एलपीजी के क्या प्रभाव पड़े public administration के ऊपर, हम उसे पढ़ेंगे, प्लस और जो इससे जुड़ी बातें हैं। तो देखें एक एक करके।
फर्स्ट स्टेज है स्क्रीन पे आपके सामने, प्रथम चरण, फर्स्ट स्टेज। समय है 1887 से 1926, 1887 से 1926। नाम है राजनीति प्रशासन द्वैतभाव, पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटॉमी। इस चरण से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण विद्वान होंगे, हम एक एक करके उनकी बात करेंगे। एक विद्वान जो है स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं वुड्रो विल्सन, जो सबसे महत्वपूर्ण विद्वान हैं। हमारे विषय के public administration सब्जेक्ट के जन्मदाता हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति रहे हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय यही थे अमेरिका के प्रेसिडेंट। उसके अलावा थोड़ा सा हम बात करेंगे फ्रैंक गुडनाव की, एफ डब्ल्यू टेलर की, मैक्स वेबर की और एल डी वाइट या लियोनार्ड वाइट की। ये पांच विद्वान, पांच थिंकर हैं जो विशेष रूप से प्रथम चरण से जुड़े हुए बड़े इंपॉर्टेंट थिंकर हैं। उसमें भी वुड्रो विल्सन, टेलर, बेवर ये ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। विल्सन लोक प्रशासन के जन्मदाता हैं, इसलिए टेलर, बेवर ने कुछ महत्वपूर्ण थ्योरीज दी हैं एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ी हुई, तो वो महत्वपूर्ण हो जाते हैं हमारे लिए। सबसे पहले वुड्रो विल्सन का कंट्रीब्यूशन देखें। अठारह सौ सतासी, 1887 की हम बात करेंगे। सबसे पहले यूएस चलेंगे, अमेरिका। पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर थे वुड्रो विल्सन। जिस समय की हम आपसे बात कर रहे हैं 1887, उस समय पॉल साइंस के प्रोफेसर थे विल्सन, बाद में यूएस प्रेसिडेंट बने। हम अभी उसी दौर की बात कर रहे हैं जब वो प्रोफेसर थे पॉलिटिकल साइंस के। वैसे यहाँ स्क्रीन पे लिखा दिख रहा है आपको ओवरऑल जो वुड्रो विल्सन का टाइम है 1856 से 1924, जन्म हुआ 1856 में, डेथ हुई उनकी 1924 में। अमेरिका के राष्ट्रपति, यहाँ वो भी दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, 1913 से 1921 तक, 1913 से 1921, मतलब 8 साल, दो फेज पूरे किए उन्होंने, 8 साल वो अमेरिका के राष्ट्रपति रहे। एक तरह से कहा जाए पूरा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर उन्हीं के राष्ट्रपति के दौर में हुआ।
तो 1887 जब वुडरो विल्सन पॉल साइंस के प्रोफेसर थे अमेरिका में, उनका एक आर्टिकल पब्लिश हुआ। अमेरिका में एक प्रतिष्ठित जर्नल पब्लिश होता है, अभी भी आता है, political science quarterly. Pol science के प्रोफेसर थे, उस जर्नल में आर्टिकल पब्लिश होते रहते थे। एट्टी, 1887 में उनका एक आर्टिकल पब्लिश हुआ, नाम था द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासन का अध्ययन। स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासन का अध्ययन, इस नाम से विल्सन का आर्टिकल पब्लिश हुआ। इस आर्टिकल में उन्होंने एक महत्वपूर्ण थॉट, एक विचार का प्रतिपादन किया जिसे नाम दिया गया राजनीति प्रशासन द्वैत भाव, पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटॉमी। द्वैत भाव मतलब अलग-अलग करना, सेपरेशन। राजनीति अलग और प्रशासन अलग। क्या था विल्सन का ये थॉट, हमें जानना है। इसी से public administration का एज ए इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट जन्म हुआ है। विल्सन ने अपने इस विचार में कहा कि राजनीति का काम होता है नीति का निर्माण करना, पॉलिसी मेकिंग, जबकि प्रशासन का काम होता है नीति का क्रियान्वयन करना, इंप्लीमेंटेशन। एक बनाएगा, दूसरा उसे जनता के बीच में लागू करेगा। जब निर्माण किया जाता है तो प्राथमिकता मूल्यों को होती है, वैल्यूज, और जब इंप्लीमेंटेशन होता है तो प्राथमिकता तथ्यों को होती है, फैक्ट्स। विल्सन का कहना था कि राजनीति और प्रशासन के कार्य भी अलग होते हैं और कार्यों की प्रकृति भी अलग होती है। राजनीति का काम निर्माण है, प्राथमिकता मूल्यों को है, प्रशासन का काम क्रियान्वयन है और प्राथमिकता तथ्यों को है। कार्य अलग, कार्यों की प्रकृति अलग, तो इसलिए विल्सन का सुझाव था कि इन दोनों का अध्ययन भी अलग-अलग विषयों के द्वारा होना चाहिए। राजनीति या नीति के निर्माण का अध्ययन करे राजनीति विज्ञान, पॉलिटिकल साइंस, और प्रशासन या इंप्लीमेंटेशन का अध्ययन करे प्रशासन या public administration.
विल्सन का जब ये आर्टिकल पब्लिश हुआ उस जर्नल में, दूसरे विद्वानों को भी बात समझ में आई कि हाँ बात तो ठीक है, सच्चाई ये तो कि राजनीति का काम अलग है, प्रशासन का काम अलग है। उन्होंने विल्सन के इस विचार को मान्यता दे दी, स्वीकार कर लिया कि हाँ बात ठीक है। जब विल्सन के इस थॉट को रिकॉग्नाइज किया गया, यहीं से हमने लोक प्रशासन का एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म माना। अब तक लोक प्रशासन पॉलिटिकल साइंस का ही एक पार्ट हुआ करता था। हम लोगों के देश में तो आप देखेंगे आज तक भी ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में अभी भी public administration पॉलिटिकल साइंस का ही एक पार्ट है। बहुत कम, बहुत गिनी चुनी यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस ऐसे हैं जिसमें public administration के अलग डिपार्टमेंट बने हैं या बीए में, एमए में अलग से उसे ऐसे सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। अदरवाइज बीए आप करते हैं, पॉलिटिकल साइंस एक सब्जेक्ट रखते हैं, तो बीए फाइनल ईयर में पॉलिटिकल साइंस का एक पेपर बस हो जाता है public administration. तो ये पॉलिटिकल साइंस का ही पार्ट था। विल्सन पॉलिटिकल साइंस के ही प्रोफेसर थे और वही फिर ये सुझाव दे रहे थे कि चूँकि राजनीति और प्रशासन के कार्य भी अलग होते हैं, कामों की प्रकृति भी अलग होती है, तो इसलिए बेहतर है कि हम इनका अध्ययन भी अलग-अलग विषयों के द्वारा करें और यहीं से फिर लोक प्रशासन का एज ए इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म हो गया। हम बात कर रहे हैं दो शब्दों की कि राजनीति जब निर्माण करती है तो प्राथमिकता मूल्यों को होती है और प्रशासन जब क्रियान्वयन करता है तो प्राथमिकता तथ्यों को होती है। क्या मतलब है इन दोनों का, थोड़ा सा यहां यह भी समझ लें। मूल्य या वैल्यूज का मतलब होता है व्यक्तिगत पसंद नापसंद। दूसरे शब्दों में कहा जाए क्या होना चाहिए। तथ्य का मतलब होता है वास्तविकता, क्या है या क्या हो रहा है। एक हमारी पसंद नापसंद है, हमें क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। दूसरा जबकि वास्तविकता है कि क्या है, क्या हो रहा है। हमें पसंद है कि भाई सत्यनिष्ठा होनी चाहिए, भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, लेकिन अब व्यवहार में क्या हो रहा है।
हमें पसंद है कि भाई किसानों को रेल ट्रैक पे नहीं बैठना चाहिए, उनकी कपलिंग नहीं खोलनी चाहिए, लेकिन व्यवहार क्या है, वास्तविकता क्या है? अब हो सकता कि हमें ऐसा लग रहा हो कि भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, लेकिन किसी को लग रहा हो कि नहीं, कोई बुराई नहीं होना चाहिए भ्रष्टाचार, कम से कम काम जल्दी तो हो जाता है भ्रष्टाचार होता है तो। सरकार इतनी कम तनख्वाह दे रही है, नहीं होगा भ्रष्टाचार तो लोग कैसे घर चलाएंगे, तो होना चाहिए, कोई बुराई नहीं, ऐसे भी लोग हो सकते हैं। हमें लग रहा है कि लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल होनी चाहिए कि 21 साल की, 22 साल की, 25 साल, किसी को लग रहा हो नहीं 12 साल में भी हो जाना चाहिए, बाल विवाह तो होते ही हमारे देश में। तो हमारे मूल्य मतलब हमारी पसंद नापसंद क्या है, हमारे हिसाब से क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, ये हर आदमी के लिए अपनी एक अलग मानसिकता, अपनी एक अलग सोच हो सकती है। सबको भगवान ने दिमाग दिया, दिल दिया, सबकी अपनी सोचने समझने की क्षमता है, पसंद नापसंद है। कोई कहता है कि शराबबंदी होनी चाहिए, कोई कहता है नहीं होनी चाहिए, लेकिन वास्तविकता या तथ्य वो तो सबके लिए एक जैसा होता है। जो है, क्या है, क्या हो रहा है, तो अब क्या है वो तो वही कि अभी हमारे देश में लड़कियों की शादी की उम्र 18 साल है तो है, ये सबके लिए वही है। हाँ, राय हो सकती है कि नहीं, हमें लगे कि नहीं 21 होना चाहिए, हमारे प्रधानमंत्री जी को लग रहा है कि 21 होनी चाहिए, कोई कहे कि नहीं 18 ठीक है, नहीं होना चाहिए, 18 ही होना चाहिए। कोई हमने कहा कहे कि नहीं 16 हो जाना चाहिए, कोई कहे कि नहीं। तथ्य है कि 18 साल है, तथ्य है कि भ्रष्टाचार बहुत फैला हुआ है, मूल्य सबके अपने अलग हो सकते हैं। तो देखिए आप, राजनेता जब नीति का निर्माण करते हैं, पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस चलती है, उस समय मूल्यों को प्राथमिकता होती है। जितने राजनीतिक दल हैं, जितने राजनेता हैं, सब अपनी पसंद नापसंद बताते हैं संसद में, राज्य विधानसभा में क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। कृषि को लेके कानून बन रहे हैं, विधेयक आ रहे हैं, सब अपनी अपनी पसंद नापसंद बता रहे हैं। कोई कह रहा है एमएसपी भी कानून में होना चाहिए, कोई कह रहा नहीं होना चाहिए, सबकी अपनी राय है। कोई कह रहा है 370 रहना चाहिए, कोई कह रहा है हटना चाहिए, कोई कह रहा है महिलाओं की उम्र क्या, तो हमने कहा जहां भी जो चीज़ देखी। अब जिसकी पसंद नापसंद के पक्ष में बहुमत होता है, डेमोक्रेसी है, उसके अकॉर्डिंग पॉलिसी बन जाती है। भाई मोदी सरकार है, बहुमत है उनका, उनकी पसंद के अकॉर्डिंग उन्होंने कानून बना लिए।
अब उन कानूनों को जो बन गए लागू करने की जिम्मेदारी प्रशासन की है। जनता के बीच में प्रशासन को उन कानूनों को लागू करना है। प्रशासन का काम क्रियान्वयन है और उस समय हम अपेक्षा करते हैं कि प्रशासन केवल तथ्यों या वास्तविकता के आधार पर काम करे। प्रशासन में भी जो लोग बैठे हैं वो भी इंसान हैं, उन्हें भी भगवान ने दिलो दिमाग दिया है, नेताओं से ज़्यादा ही दिया है। उनकी भी सोच, उनकी भी पसंद नापसंद होगी। कई प्रशासक ऐसे होंगे जिन्हें लग रहा होगा कि एमएसपी कानून में होना चाहिए और कई ऐसे होंगे कि नहीं होना चाहिए। कई को लग रहा होगा कि नहीं लड़कियों की शादी की उम्र अठारह ही ठीक है, कई को लग रहा होगा नहीं इक्कीस होनी चाहिए और कई को कि सोलह होनी चाहिए। तो भाई प्रशासक भी तो ऐसे होंगे जिनकी ये पसंद नापसंद होगी। लेकिन लेकिन राजनेता जब नीति का निर्माण करते हैं तो उनके वैल्यूज़, उनकी पसंद नापसंद को हम पर्याप्त स्थान देते हैं, सुना जाता है उन बातों को डेमोक्रेसी में। हाँ, ये बात और है कि फाइनली जिसके पास मेजॉरिटी है उसके अकॉर्डिंग पॉलिसी बनती है। लेकिन लेकिन जब प्रशासन का काम क्रियान्वयन का है, प्रशासन के पाले में गेंद है, तो उनसे अपेक्षा की जाती है कि वो अपनी पसंद नापसंद को नहीं व्यक्त करें, वो अपनी पसंद नापसंद को अपने काम के दौरान कहीं आड़े नहीं आने दें, अपनी पर्सनल फीलिंग्स, अपनी भावनाओं को मार दें। वो बस एज ए मशीन जो सरकार ने नीति बनाई है, कानून बनाया है, बस उसे पूरे कमिटमेंट और डेडिकेशन से लागू करें। प्रशासक कार्य के दौरान ये नहीं करें या कर सकते कि नहीं ऐसा होना चाहिए वैसा नहीं, उन्हें तो बस जो सरकार ने बना के दे दिया है बस अब इसे आप डिटो हूबहू लागू कीजिए। तो हम प्रशासक से अपेक्षा करते हैं कि जब घर से ऑफिस निकल रहा है, भावनाएं, फीलिंग्स ये घर पे ही छोड़ दे, ऑफिस आए बस मशीन का पुर्जा बन जाए। जैसे मशीनें हैं उनका कोई फीलिंग्स नहीं होती हैं, वैसे ही प्रशासन भी। <clears throat> तो तथ्य, और तथ्य ये है कि तीन किसी कानून बन गए हैं, पारित हो गए। तथ्य ये है कि अभी तो अठारह साल उम्र है लड़कियों की शादी की, तो अब उसे मानना है। तो अब अपनी भावनाओं को, तथ्य है कि तीन सौ सत्तर हट गया है, तथ्य है कि सी ए कानून बन गए हैं, जो भी, तो अब आप पूरे मन से लागू कीजिए। हो सकता है कई प्रशासकों को सी ए अच्छा लग रहा हो, कई ऐसे भी होंगे कि जिन्हें लग रहा होगा नहीं ये गलत हुआ, नहीं होना चाहिए। लेकिन वही बात हो रही कि अब आपको क्या लग रहा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, कोई स्थान नहीं है आपकी फीलिंग्स को, आप उन्हें मार दीजिए। बस जो सरकार ने पॉलिसी बना दी है, कानून बना दिया है, उसे लागू कीजिए पूरे मन से, पूरे वचन से, मतलब पूरे कमिटमेंट और डेडिकेशन से लागू कीजिए।
तो विल्सन का कहना था कि राजनीति के मूल्य होते हैं, प्रशासन को मूल्यों से दूर रहना होता है, उन्हें तथ्यों के आधार पर काम करना होता है, तभी हम प्रशासन की एफिशिएंसी को श्योर कर सकते हैं। यहाँ आपको एक टर्म याद रखना है, निर्वैयक्तिकता या इम्पर्सनैलिटी, एक टेक्निकल टर्म है जो अक्सर चर्चा हम करेंगे। मतलब आप जान गए हैं, प्रशासन जब राजनीति के मूल्यों से दूर रहे, केवल तथ्यों के आधार पर काम करे, तो उसी को एक शब्द में हम कह देते हैं इम्पर्सनैलिटी, निर्वैयक्तिकता। शब्द में ही अर्थ छुपा है, निर मतलब दूर और वैयक्तिकता मतलब व्यक्तिगत भावनाओं से। व्यक्तिगत भावनाओं से दूर रहते हुए काम करना, पर्सनल फीलिंग्स को दूर रखें फिर अपने कार्य करें, तो इसको हम कहते हैं इम्पर्सनैलिटी, पर्सनल फीलिंग्स को दूर रखते हुए कार्य। तो प्रशासक की इम्पर्सनैलिटी जरूरी है। प्रशासक का एक बड़ा महत्वपूर्ण गुण और नेचर ये माना गया है कि वो इम्पर्सनल हो, अपनी पर्सनल फीलिंग्स को काम के दौरान कहीं आड़े नहीं आने दे। तो चूंकि काम अलग हैं, कामों की प्रकृति अलग है, तो इसलिए विल्सन का कहना है कि हम इनका अध्ययन भी अलग-अलग विषयों के द्वारा करें। विल्सन के इस विचार को मान्यता मिली, दूसरों ने कहा कि बात तो ठीक हो रही है, लोक प्रशासन का एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म हो गया। वुड्रो विल्सन को हमने father of the public administration, लोक प्रशासन के पिता की संज्ञा दे दी। आगे बढ़ाएं बात। विल्सन ही, वुड्रो विल्सन ही अभी कंटिन्यू है। विल्सन ने अपने उसी आर्टिकल में एक प्रश्न उठाया, क्यों अब तक लोक प्रशासन का एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म नहीं हुआ? विल्सन ने कहा जो बात हम कह रहे हैं अब तक किसी के दिमाग में नहीं आई, अब तक क्यों जरूरत नहीं पड़ी हमें public administration की एज ए इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट? किसी और ने क्यों इस तरह के मुद्दे नहीं उठाए जो मैं उठा रहा हूं अपने आर्टिकल में? क्यों अब तक लोक प्रशासन का एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म नहीं हुआ? और साथ में यह भी प्रश्न उठाया कि अब ऐसी क्या स्थिति हो गई है कि अब मैं ये बातें आपसे कर रहा हूं, अब एक स्वतंत्र विषय की जरूरत है हमें लोक प्रशासन की, अब ऐसा क्या हो गया?
क्यों अब तक जन्म नहीं हुआ, उसके पीछे विल्सन ने दो कारण बताए। एक कारण राजनीति विज्ञानियों द्वारा इग्नोरेंस, उपेक्षा करना, और दूसरा कारण बड़ी लिमिटेड पॉपुलेशन या जनसंख्या का सीमित होना। विल्सन का कहना था कि चूंकि public administration अब तक पॉलिटिकल साइंस का पार्ट रहा है और जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट या राजनीति विज्ञानी रहे हैं उन्होंने इग्नोर किया इस पार्ट को, इस सेक्शन को। राजनीति विज्ञानियों को ज़्यादा रुचि रही जो पॉलिटिकल साइंस के कुछ थ्योरेटिकल पार्ट हैं, कुछ अमूर्त अवधारणाएं, इमॉर्टल कॉन्सेप्ट्स हैं, उनकी स्टडी और रिसर्च में उनको ज़्यादा मज़ा मिलता था। सॉवरेंटी क्या है, गवर्नमेंट क्या है, गवर्नेंस क्या है, गवर्नेंस के टाइप्स क्या हैं, डेमोक्रेसी क्या है, इस तरह के जो कॉन्सेप्ट्स, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं पॉल साइंस के, उनकी स्टडी और रिसर्च में पॉलिटिकल साइंटिस्ट को ज़्यादा इंटरेस्ट था, तो इसीलिए उन्होंने जो ये इम्प्लीमेंटेशन वाला पार्ट है इसको इग्नोर कर दिया, ध्यान ही नहीं दिया इस पर। तो इस वजह से ये अब तक ऐसा नहीं हुआ कि जो विचार मैं रख रहा हूँ वो किसी ने पहले रखे होते या पहले भी स्वतंत्र विषय बन गया होता ये। और दूसरा कारण विल्सन ने माना कि 1850, 1850 इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति के पहले दुनिया के विभिन्न देशों की आबादी बहुत कम थी, सीमित जनसंख्या, और सीमित जनसंख्या की वजह से भी हमें प्रशासन के पृथक अध्ययन की आवश्यकता नहीं हुई। कैसे सीमित जनसंख्या से जुड़ा हुआ है ये? तो चूंकि विल्सन ने यहां तर्क दिया कि आबादी कम थी, आबादी कम थी तो लोगों की समस्याएं या प्रॉब्लम भी कम थी। कम लोग कम समस्याएं, बहुत सारी समस्याएं तो आबादी ज़्यादा होने से ही हो जाती हैं, बिजली पानी सड़क, तो बहुत सारी समस्याएं तो इसलिए कि आबादी बहुत ज़्यादा, रिसोर्स उतने हैं नहीं हैं जितने कि उनको यूज करने वाले हो गए, तो मारामारी लड़ाई झगड़े से लेके दस दिक्कतें। तो चूंकि आबादी कम थी, समस्याएं कम थी लोगों की, समस्याएं कम थी तो सरकार के प्रशासन के कार्य कम थे। हम जानते हैं कि सरकारी कार्यों का प्रशासन लोक प्रशासन है और सरकार को क्या करना है, तो रेगुलेटरी स्टेट में तो केवल तीन काम, वेलफेयर स्टेट में कुछ कई सारे और काम हो गए। जब यहाँ लोगों की समस्याएं ही कम हैं, आबादी बहुत कम है, तो सरकार के काम कितने से हैं? सरकार के काम कम हैं तो स्वाभाविक सी बात है प्रशासन की भूमिका भी सीमित है, और जिस चीज़ की भूमिका कम है, रोल कम है, तो हम ध्यान ना भी दें उस पर।
तो कहने का मतलब कि थ्योरी के लेवल पे भी, कॉन्सेप्ट के लेवल पे भी ध्यान नहीं दिया गया, राजनीति विज्ञानियों ने उपेक्षा कर दी, और जो एप्लीकेशन पार्ट है उसका भी उतना महत्व नहीं रहा। सरकार के काम कम थे, प्रशासन की भूमिका कम थी, सो हमें कोई उसमें ना खास एफिशिएंसी चाहिए थी ना स्पेशलाइजेशन चाहिए था, तो इसलिए भी उसको इग्नोर किया गया। सारा फोकस रहा बस पॉलिसी मेकिंग के ऊपर, नीति निर्माण के ऊपर ही। लेकिन लेकिन अब ऐसा क्या हो गया है कि हमें जरूरत है अब एक अलग विषय की, लोक प्रशासन की। तो विल्सन ने कहा कि अब, अब क्यों आवश्यकता है, तो कारण बताया उसका विल्सन ने कि 1850 में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ है, औद्योगिक क्रांति। 1850 के आसपास औद्योगिक क्रांति हुई। ब्रिटेन जैसे देशों से शुरुआत हुई, धीरे धीरे दुनिया के और देशों में भी फैली। औद्योगिक क्रांति मतलब बड़ी बड़ी मशीनों का यूज हुआ, उत्पादन में बढ़ोतरी हुई, इतनी बढ़ोतरी कि हमने उसे रिवॉल्यूशन कह दिया। औद्योगिक क्रांति बढ़ी, लोगों की जेब में पैसा आया, साधन संपन्नता बढ़ी और उससे आबादी बढ़ी, पॉपुलेशन बढ़ी। तो विल्सन ने कहा कि जब आबादी पॉपुलेशन बढ़ी तो बस अब ये जो प्रक्रिया की हम बात कर रहे हैं, प्रक्रिया उल्टी चली, आबादी बढ़ी तो लोगों की समस्याएँ बढ़ी, और जब समस्याएँ बढ़ी तो सरकार के काम भी बढ़ गए। औद्योगिक क्रांति, इंडस्ट्रियलाइजेशन है, कई सारी सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम पैदा हो गई हैं। सबसे बड़ी बात तो पॉपुलेशन ही बढ़ रही है तो दस दिक्कतें, अमीर और अमीर, गरीब और गरीब हो रहा है, तो जो इनइक्वलिटी है, असमानता की खाई वो बढ़ रही है। बड़ी बड़ी मशीनों का यूज हम कर रहे हैं तो अनएम्प्लॉयमेंट भी हो रहा है। लोग अपने घर परिवार को छोड़ के आ रहे हैं नौकरी के सिलसिले में, किसी और काम की वजह से, तो उस चक्कर में बड़े बड़े शहरों में रह रहे हैं, छोटे कमरों में दस तरह की अनएथिकल काम हो रहे हैं, अनैतिकता भी बढ़ रही है, अश्लीलता बढ़ रही है, कई दिक्कतें आज भी हम देख सकते हैं। जब जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है उस तरह की समस्याएँ देखी जाती हैं। तो आबादी बढ़ी, समस्याएँ बढ़ी, तो अब नेचुरल सी बात है कि सरकार के काम बढ़ गए। अब सरकार को उन सब समस्याओं को सॉर्ट आउट करना है, हल करना है उनका।
सरकार के काम बढ़े तो स्वाभाविक सी बात है कि सरकार से जुड़ा है लोक प्रशासन, उसकी भूमिका बढ़ गई। अब बार बार सरकारी कार्यों का प्रशासन लोक प्रशासन है। सरकार के कार्य बढ़े तो जिस रेशियो में सरकार के काम बढ़ेंगे उसी रेशियो में public administration का रोल बढ़ जाएगा, उसकी भूमिका बढ़ गई। और जब लोक प्रशासन के कार्य बढ़े, भूमिका बढ़ी, तो स्वाभाविक सी बात है अब इसका इम्पोर्टेंस, इसका महत्व भी बढ़ गया। देखिए आप, जिन चीज़ों का महत्व कम होता है उन्हें हम इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन जिन चीज़ों का महत्व हमारी लाइफ में ज़्यादा होता है उन्हें हम इग्नोर नहीं कर सकते। हमें उनको सुधारना पड़ेगा, उन पर ध्यान देना पड़ेगा, उनकी एफिशिएंसी, उनकी इफेक्टिवनेस को सुनिश्चित करना होगा। अभी तक प्रशासन का बहुत महत्व नहीं था हमारे जीवन में, कम लोग थे, कम समस्याएं थीं। अब ऐसा नहीं है, लोग भी बढ़ गए, आबादी बढ़ गई, समस्याएं बढ़ गई, प्रशासन का रोल बढ़ गया है। तो अब हम उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हमें ज़रूरत है कि अब प्रशासन इफेक्टिवली अपने कामों को, अपने रोल को निभाए। नहीं कर पाएगा प्रशासन ऐसा तो अब दिक्कतें ज़्यादा होंगी हमें। कब प्रशासन कार्यकुशल होगा, कब विशेषज्ञता आएगी उसमें, कब अपनी भूमिका को सही ढंग से निभाएगा, जब उसे अब हम एक अलग सब्जेक्ट बना देंगे तो उस पर फोकस होगा पूरा हमारा, उसमें विशेषज्ञता मिलेगी, उसमें रिसर्च होंगी, नहीं नहीं लोग उसी की स्टडी करेंगे। आज देखिए, सोच के देखिए कि आज अगर public administration पॉलिटिकल साइंस का ही पार्ट हो, हम बीए करें, हम एमए करें, हम कुछ भी और करें, दो साल पॉलिटिकल साइंस से एमए करें, उसी में एक पेपर public administration का हो जाएगा, दो हो जाएंगे बस। कितना ध्यान देंगे हम, कितना पढ़ेंगे उसको। लेकिन मान लीजिए public administration में अलग से बीए और एमए होने लगे, तब सोच के देखें कितना स्टडी बढ़ जाएगी, अध्ययन अध्यापन बढ़ जाएगा, कितने उसमें भी नए नए रिसर्च होने लगेंगे, नई नई थ्योरी उसमें आएंगी, ध्यान जाएगा, विशेषज्ञता होगी। आज हम पबेट के विशेषज्ञ हैं, अगर पॉलिटिकल साइंस का ही पार्ट होता पबेट तो कितना सा पढ़ाते, पंद्रह दिन पबेट पढ़ाते छोड़ देते।
तो बहुत बड़ी चीज का एक छोटा सा पार्ट होना और अपने आप में एक सेपरेट सेक्शन, सेपरेट सब्जेक्ट हो जाना, दोनों में कितना अंतर है। तो जब ये अलग विषय होगा, इसके अपने विशेषज्ञ होंगे, अपने जानकार होंगे, अपनी रिसर्च होंगी इसमें, अपनी थ्योरीज होंगी, नेचुरल सी बात है इसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, ध्यान ज़्यादा जाएगा इस पे हमारा। तो इसलिए अब विल्सन का कहना था कि अब बेटर यही है कि हम अब public administration को एक अलग सब्जेक्ट बनाएं। विल्सन ने कहा कि संविधान बनाना आसान होता है, उसे चलाना कठिन होता है। अब तक हमने बनाने पर ध्यान दिया, पॉलिसी मेकिंग मतलब नीतियां कानून बनाओ, पॉलिटिकल साइंस। अब समय आ गया है कि हम उसके चलाने पर ध्यान दें, इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे फोकस करें। और वो तभी हो पाएगा जब public administration एक इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट बनेगा। तो जन्म हो गया लोक प्रशासन का स्वतंत्र विषय के रूप में। विल्सन ने न केवल डाइकोटॉमी का कॉन्सेप्ट दिया, बल्कि उसको जस्टिफाई करने के लिए उसके फेवर में देखे बड़े अच्छे आर्गुमेंट्स भी किए। लोगों को समझ में आई विल्सन की बात, और परिणाम हुआ कि लोक प्रशासन का एक स्वतंत्र विषय के रूप में जन्म हो गया। आगे बढ़ें, विल्सन से ही जुड़ी हुई कुछ और बातें हैं। विल्सन का जो ये राजनीति प्रशासन द्वैत भाव का सिद्धांत है, पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटॉमी, ये हमें दो रूपों में देखना है। इसका एक इसका एक सैद्धांतिक पक्ष भी है, थ्योरेटिकल एस्पेक्ट, और इसका एक व्यावहारिक पक्ष भी है, अप्लाइड एस्पेक्ट। अभी तक हम आपसे जो बात कर रहे थे वो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट की बात कर रहे थे, हालांकि बीच-बीच में कुछ उसमें जनसंख्या बढ़ी तो हमने कहा काम बढ़ गए, तो थोड़ा सा हमने अप्लाइड एस्पेक्ट की भी बात की, लेकिन बेसिकली वो थ्योरी बेस्ड चीज़ें थी। अब थोड़ा सा और डायमेंशन देखिए इसके। दो रूपों में विल्सन का ये द्वैत भाव का कॉन्सेप्ट है, सैद्धांतिक भी व्यावहारिक भी। सैद्धांतिक क्या था राजनीति प्रशासन द्वैत भाव? हमें राजनीति से प्रशासन को अलग करना है।
अभी तक हम यही बात आपसे कर रहे थे कि public administration पॉलिटिकल साइंस का पार्ट था। विल्सन अब कह रहे हैं कि चूंकि इनका नेचर अलग है, इनके काम अलग हैं, तो इनको अलग-अलग कर दीजिए। मतलब राजनीति विज्ञान से लोक प्रशासन को अलग कीजिए, या दूसरे शब्दों में कहें तो राजनीति से प्रशासन को अलग करना। अब इसका दूसरा पक्ष देखिए, अप्लाइड, व्यावहारिक पक्ष। व्यावहारिक पक्ष में यहां लिखा है प्रशासन से राजनीति को अलग करना। प्रशासन से राजनीति को अलग करना, इसका मतलब क्या है? देखिए, अब आपको लगेगा बातें वही हैं, बातें वही नहीं हैं। एक में है राजनीति से प्रशासन को अलग करना और दूसरे में है प्रशासन से राजनीति को अलग करना, दोनों में अंतर है। थ्योरी के लेवल पे हम बात कर रहे हैं कि राजनीति से प्रशासन को अलग करना, राजनीति शास्त्र से लोक प्रशासन को अलग करके एक अलग विषय बनाना। लेकिन अब उसका व्यवहार देखें, प्रशासन से राजनीति को अलग करना, इसका मतलब क्या है? public administration से जुड़ा हुआ ही एक कॉन्सेप्ट है रिक्रूटमेंट या भर्ती। रिक्रूटमेंट या भर्ती, भर्ती का मतलब होता है संगठन के प्रति योग्य और कुशल व्यक्तियों को आकर्षित करना। इंटेलिजेंट एंड एफिशिएंट लोगों को हम जो भी हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें बुलाएं ताकि वो बेहतर ढंग से काम करें। उस प्रोसेस को हम रिक्रूटमेंट या भर्ती की संज्ञा देते हैं। UPSC, civil, state civil service परीक्षाएं आप देखिए, लाखों लोग आवेदन कर रहे हैं, हमें 500, 800, 1000 रिक्रूट करने हैं। वो पूरी प्रोसेस है कि उन कई लाख लोगों में जो ज़्यादा योग्य, ज़्यादा सक्षम हैं, उन्हें हम संगठन या प्रशासन में आकर्षित कर लें, तो ये रिक्रूटमेंट है, भर्ती है। भर्ती के दो आधार होते हैं, एक स्पॉइल सिस्टम या लूट प्रणाली कहलाता है और दूसरा मेरिट सिस्टम या योग्यता प्रणाली कहलाता है।
लूट प्रणाली और योग्यता प्रणाली, ये दो आधार होते हैं भर्ती के। जो स्पॉइल सिस्टम या लूट प्रणाली है, इसमें जो कैंडिडेट्स हैं, प्रत्याशी हैं, हम उनसे ये पूछते हैं कि आप किसे जानते हैं, मतलब आपकी पहुँच कहाँ कहाँ तक कितनी है। दूसरे शब्दों में कहें तो लूट प्रणाली में हम प्रत्याशी के पॉलिटिकल रिलेशन या जो आपसी राजनीतिक संबंध हैं उन्हें देखते हैं और उसके आधार पर तय करते हैं कि रिक्रूट करेंगे इसे या नहीं करेंगे। जिसके पास जितनी ज़्यादा पहुँच है, जितनी बड़ी पैरवी है, उतनी ज़्यादा संभावना होगी कि वो प्रशासन में शामिल हो जाएगा। जबकि जो मेरिट सिस्टम योग्यता प्रणाली है, उसमें हमें ये मतलब नहीं कि आप किसे जानते हैं, उसमें हम पूछते हैं कि आप क्या जानते हैं। यही सिस्टम है हम लोगों के लिए कि आप क्या जानते हैं, कितना जानते हैं, किसे जानते हैं का कोई मतलब ही नहीं है। तो योग्यता प्रणाली, इसमें हम कोई पॉलिटिकल रिलेशन, राजनीतिक संबंध नहीं देखते, इसमें हम प्रत्याशी की योग्यताएँ देखते हैं। जो ज़्यादा योग्य होगा उसे हम प्रशासन में भर्ती करेंगे। स्वाभाविक सी बात है कि लूट प्रणाली में देखें ऊँची राजनीतिक पहुँच चाहिए है, मतलब राजनीति और प्रशासन का घालमेल ज़्यादा होगा, राजनीति और प्रशासन को हम अलग-अलग नहीं कर पाएँगे। जितनी बड़ी पैरवी लेके ही आएँगे आप, जितनी ऊँची पहुँच बताएँगे, उसी आधार पर भर्ती होना है तो नेचुरल सी बात है कि आप तो फिर उस पॉलिटिशियन या उस पॉलिटिकल पार्टी के प्रति वफादार होंगे, क्योंकि उसी आधार पर ही आपको नौकरी मिली है। तो राजनीति और प्रशासन का घालमेल होगा। 1829 में अमेरिका में शुरू हुई थी ये लूट प्रणाली। उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति एंड्रयू जैक्सन थे, उन्होंने शुरुआत की इस भर्ती की लूट प्रणाली की। राष्ट्रपति बने, प्रेसिडेंट पद पे बैठे, तो जितने नाते रिश्तेदार, सगे संबंधी, चाचा मामा फूफा जानकार थे, सबको प्रशासन में उच्च पदों पे बिठा लिया। शुरू हो गई लूट प्रणाली। इस पर सिस्टम पीछे से चला आ रहा था, लेकिन कहें कि बहुत एक सिस्टेमेटिक रूप में उन्होंने इसे एस्टेब्लिश किया वहां।
अब जब तक वो प्रेसिडेंट रहे तब तक उनके वो नाते रिश्तेदार रहे प्रशासन में, वो गए, नए राष्ट्रपति आए तो अब किसे बुरा लगेगा कि उसके भी रिश्तेदारों को मौका मिल जाए। नए राष्ट्रपति आए, उन्होंने अब अपने रिलेटिव्स को बिठा लिया और चल पड़ा अमेरिका में ये सिस्टम। राष्ट्रपति आता था तो अपने साथ अपने सगे संबंधियों को प्रशासन में टॉप पदों पे बिठा देता था, जाता था तो चल देते थे वो भी। डेमोक्रेसी में हम देखते हैं कि जो राजनेता हैं वो तो वैसे भी परमानेंट नहीं है। अब यहाँ स्पॉइल सिस्टम का परिणाम क्या था कि जो एडमिनिस्ट्रेशन में लोग हैं वो भी परमानेंट नहीं है। राष्ट्रपति के साथ आ रहे हैं उसी के साथ जा रहे हैं। राजनेता भी कितने योग्य अनुभवी हैं, प्रशिक्षित हैं, डाउट है। और स्पॉइल सिस्टम में प्रशासन में बैठे लोगों के साथ भी वही कि कितने योग्य अनुभवी प्रशिक्षित हैं, डाउट है। अमेरिका में शुरू हुआ सिस्टम, लेकिन लोग बहुत खुश नहीं थे सिस्टम से। आंदोलन शुरू हो गया अमेरिका में सिस्टम के खिलाफ कि सिस्टम बंद किया जाए, मेरिट सिस्टम हो, मेरिट सिस्टम योग्यता। हमारे देश में ब्रिटिशर्स ने 1854 में शुरू कर दिया था योग्यता सिस्टम, लॉर्ड मैकाले कमेटी बना दी थी और 1853 का जो एक्ट आया था उसी के आधार पर मैकाले कमेटी बनी। 1854 से हमारे देश में योग्यता प्रणाली शुरू हो गई। खुद ब्रिटेन ने अपने यहाँ 1870 में शुरू कर ली योग्यता प्रणाली। अमेरिका में भी आंदोलन हुए कि भाई लूट प्रणाली हटाइए, योग्यता प्रणाली लाइए, लूट प्रणाली में दिक्कतें हैं। 1880, 1881 के आसपास की बात है, 80-81 की। अमेरिका के राष्ट्रपति थे उस समय गारफील्ड, एक अनएम्प्लॉयड बेरोजगार युवक ने उनकी हत्या कर दी, मर्डर हो गया और कारण माना गया इसी स्पॉइल सिस्टम को। बात इस हद तक बढ़ गई, इतना लोगों में असंतोष हो गया सिस्टम को लेके कि प्रेसिडेंट का मर्डर। तो अब बड़ी बात थी, अमेरिका में आंदोलन तो पीछे से हो रहे थे कि भाई सिस्टम को खत्म किया जाए। लूट प्रणाली खत्म हुई। 1883, 1883 में एक एक्ट आया, पेंडल्टन एक्ट। इस एक्ट के द्वारा अमेरिका में स्पॉइल सिस्टम को खत्म कर दिया गया और उसकी जगह मेरिट सिस्टम को अडॉप्ट किया गया। अब देखिए आप, 1883 मतलब हम वहीं पहुंच गए लगभग 1887, 1887।
अब जोड़िए बातों को आप आपस में। अगर हमें लूट प्रणाली को समाप्त करके योग्यता प्रणाली को अपनाना है, इसका मतलब क्या है देखिए आप चीजों को, कि हमें राजनीति और प्रशासन का घालमेल अलग करना है।
वॉइस नहीं आ रही है। आवाज नहीं आ रही। वॉइस नहीं आ रही थी।